हेलो बच्चो मैं डॉक्टर नवल्दे भारती अभी तक हम लोग कट फ्लावर क्रॉप्स को डिसकस कर रहे हैं जिसमें हम लोगों ने ट्यूब्रोस तक कट फ्लावर क्रॉप्स के कल्टिवेशन को डिसकस कर लिया है उसके बाद नेक्स्ट जो कमर्शिल कट फ्लावर है वो है orchids तो आछ से हम इस वीडियो से हम लोग orchid के cultivation को discuss करेंगे orchids क्या होते हैं कैसे flowers होते हैं इनकी botanical characteristics क्या है है तो जाना कैसा क्या important जीन इसके कौन कौन से है और कैसी इनको requirement चाहिए इनके successful cultivation के लिए इन सारी चीजों को one by one कई वीडियो में हम लोग इसको detail में discuss करेंगे ठीक है तो आज ही पहला वीडियो है orchid cultivation से related ठीक है तो सबसे पहले जान लेते हैं orchids होते क्या हैं यह किस तरह के flowers होते हैं orchids actually orchids किसी एक ही species से belong करने वाला flower नहीं है orchid जब हम orchid की बात करते हैं जब हम बोलते है orchid तो orchid का मतलब यह होता है कि वो सारे genus ध्यान से समझेगा वो सारे genus जो orchidacy family से belong करते हैं उनके flowers को हम orchids बोलते हैं combined way में हम उन्हें orchids बोलते हैं यह कोई एक single species का flower नहीं है यह बहुत सारी species और even बहुत सारी species ही नहीं बहुत सारे genus से belong करने वाली बहुत सारी species है ठीक है orchidacy family एक बहुत बड़ी family जिसमें बहुत सारे genus हैं और हर genus में बहुत सारे species हैं और उन सभी के flowers को combinedly एक साथ हम orchids बोलते हैं ठीक है तो orchid की अगर बात करें तो family orchidacy है ठीक है और सभी की flower को हम simple orchid बोल देते हैं लेकिन यह किसी single species से belong नहीं करता है origin इसकी बहुत wide range origin है ज्यादा थे tropical जो area है मतलब पूरे world में जो tropical countries हैं वो इसके center of origin है तो tropical forest of Amazon मतलब South America का जो tropical region है यानि Amazon के जंगल है वहाँ पर भी इसकी बहुत सारी species originate हुई है और साथ ही साथ एशियाटिक ट्रॉपिकल रीजन में इंडो मलायन रीजन मतलब इंडिया और मलीश जो इंडो मलाया मतलब देख लेते हैं कि orchids है क्या है ना मैंने भी बताया कि यह orchids जो है orchidacy family से बिलॉंग करने वाले जितने भी genus है जैनरा है उन से बिलॉंग करने और उन हर एक जैनरा में जितनी भी species है वो सभी orchids कहलाती है तो देखे लिखा हुआ है introduction में orchidacy is a large family of monocotyledons comprising about 800 genera and 25,000 species around the world orchidacy एक बहुत ही large family है monocot से बिलॉंग करती है जिसमें 800 genera है लगभग 800 genus है और 25,000 species है यानि हर genus की में बिलॉंग करने वाली अगर हम species की बात करें तो लगभग 25,000 species पूरे world में अब तक जो है identify की जा चुकी है ठीक है orchids are accepted to be the world's most exotic and fascinating flower ठीक है ये अभी तक पूरे wish में सबसे जादा exotic मतलब exotic के जब हम exotic बोलते हैं तो exotic मतलब की बिलकुल अलग है ना मतलब किसी से मिलता जुलता ना हो अगर कोई ऐसा flower जो किसी से मिलता जुलता ना हो अपने आप में उसकी एक खूबसूरती हो और अपनी खूब्याओं तो उसे हम बोलते हैं exotic तो यह बहुत ही ज्यादा exotic और fascinating means attractive flower है ठीक है जिसमें बहुत सारी varieties हैं इसके form को लेके इसके size को लेके इसके shape को लेके color को लेके texture को लेके even इसकी petals पे जो markings होती है different different उनको लेकर के बहुत variation आपको देखने को मिलेगा तो इतनी ज्यादा जो variety variation इसमें पाया जाता है variety to variety और species to species genus to genus तो बहुत ज्यादा variation इसमें देखने को मिलता है इसलिए यह पूरे विश्व में सबसे ज्यादा पसंद किया जाने वाला flower है ठीक है और इसी वजह से इसकी कीमत भी अंतराश्री बाजार में बहुत जादा है पूरे वर्ल्ड में इसकी कीमत अन फ्लावर्स की comparison में और्किड्स जो है वो बहुत महंगे होते हैं इनके महंगे होने का कारण सिर्व यही नहीं है कि यह बहुत जादा variety इसमें पाई जाती है variety तो है ही साथ ही साथ इनकी cultivation practices जो है वो थोड़ी सी skilled based है मतलब उसके लिए बहुत प्रॉपर skill और knowledge होनी चाहिए तो तब आप orchids का cultivation कर सकते हैं और हर जगह नहीं कर सकते यह भी थोड़ी problematic है तो इस वज़े से भी इसकी कीमत जो है वो बढ़ जाती है तो जितने भी cultivated orchids है मतलब सारे के सारे नहीं जैसे पचीस अजार species है तो ऐसा नहीं जिसमें से कुछ है कुछ genus से बिलॉंग करने वाली कुछ species है जिनको commercially मतलब website इस तरफ पे उनके flowers के cultivation के लिए उपयुक्त माना गया है तो वो सारी की सारी species जो है जादतर tropical countries को बिलॉंग करती है मतलब वहीं की origin है ठीक है उसके बाद next है in India अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी orchids की बहुत सारी species आपको देखने को मिलेंगी ठीक है in India they are mainly found in north eastern hills सबसे जादा orchids का अगर आपको कहीं concentration दिखेगा इंडिया में तो वो है north eastern hills नौर्थीस्ट की जो पहाडियां है ठीक है मतलब सिक्किम और आसाम की साइड में अगर आप देखें तो वहां पर जो है इसका इसमें बहुत जादा बायो डायवर्सिटी आपको देखने को मिलेगी orchids की इसी लिए नर्सी और्किड जो है situated है सिक्किम में ठीक है तो यह बात ध्यान रखेगा यह बहुत पूछा भी जाता है अगर orchids के बारे में आप पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि orchids से related जो research center है इंडिया में वो कहां located है तो नर्सी और्किड जो है वो सिक्किम में located है जहां पर orchids पर research हो तो आते हैं वापस point पर कि इंडिया में हा नौर्थ इस्टन हिली रीजन जो है नौर्थ इस्ट का जो हिली रीजन है वो सब जो है orchid की biodiversity से rich है पूरी तरह से उसी तरह साउथ में देखे तो कैरला western ghat मतलब करनाटक और महराश्च करनाटक वाला जो रीजन है western ghat वाला री कि इंडिया में जो है आपको इसकी biodiversity देखने को मिलेगी नौर्थ इस्टन रीजन में केरला वाले रीजन में western ghat और कुछ species जो है वो कश्मीर से बिलॉंग करती है ठीक है हम आगे बात करेंगे कश्मीर से बिलॉंग करने वाली species कौन सी है तो इनको कैसा climate मतलब यह जो अग कई बात डिसकस किया कि tropical region उस region को बोला जाता है जो warm हो और humid हो मतलब नम हो और थोड़ा सा warm जो है temperature हो ना ही extreme summer हो ना ही extreme winter हो मतलब बहुत जादा ठंड ना हो ना ही बहुत जादा गर्मी हो ऐसी climate को हम बोलते हैं mild climate या tropical climate तो orchids जो होते हैं they grow in the humid tropical forest ठीक है humid tropical forest में grow होने वाले plants है cultivation of orchids has become very profitable occupation due to its commercial value for cut flower industry means orchids का जो cultivation है वो इसलिए अब लाबदायक हो चुका है क्योंकि जादा तर इसको cut flower industry में इसके website या इसकी website इस तर पर इसकी खेती की जारी क्योंकि cut flower industry में as a cut flower इसकी demand बहुत जादा है market में इसलिए अब इसे बहुत ही फायदे का business समझा जाता है orchids के cultivation को the secret of successful cultivation of orchids is to provide them with conditions as identical as possible with the environment under which they were going in the wild ये कह रहा है कि अगर orchids का successful cultivation करना है ठीक है मतलब कि अगर आप website कि इस तर पर या commercial level पर orchids की खेती करने जा रहे हैं तो उसका सबसे secret वो ये है कि orchids को बहुत जादा care management नहीं चाहिए orchids के cultivation के लिए बहुत जादा care management नहीं चाहिए orchids का successful cultivation आप तभी कर सकते हैं जब जितना संभव हो सके उसको वैसा environment प्रोवाइट करिए जैसा कि वो wild forest में मतलब अपनी जो उसका center of origin है जहां पर वो उद्भा हुआ है वैसा environment आप जितना बहतर प्रोवाइट कर आपाएंग कि जैसे wild condition में naturally जैसे orchids grow होते हैं बिल्कुल natural condition जब आप उनको वैसे ही आप provide करेंगे तभी orchids जादा से जादा बहतर तरीके से grow करते हैं develop करते हैं और उनमें maximum flower production आप ले सकते हैं बहुत जादा care management या domesticated condition orchids की requirement नहीं है तो यह main secret है कि बिल्कुल जो climatic condition या soil condition उनको जो provide करिए वो वैसी होनी चाहिए जैसा कि वो अपने wild environment में उन्हें मिलती है ठीक है origin हमने बात किया इसका tropical forest of Amazon और Indomalaya region ये इसके center of origin है मतलब कफी broad tropical countries जितने broad region है में इसका बहुत सारी species जो है वो evolve होई है distribution की अगर बात करें इंडिया में कहां कहां distributed है तो इंडिया is blessed with a wealth of orchids flora and about 1300 species are estimated to occur in the country ठीक है इंडिया में अगर देखा जाए तो इंडिया इतनी rich biodiversity है orchids की तो यहां पर लगभग orchids की 1300 species पाई जाती है country में ये बहुत अच्छी बात है कि हमारी Indian climatic condition में about 1300 species जो है वो यहां की environment के लिए suitable है और उनी species का cultivation हम यहां पर कर सकते हैं ठीक है जिसमें northwestern जो हिमालयन रीजन है northwestern हिमालयन रीजन मतलब कश्मीर वाला जो रीजन है वहां 200 species हैं लगभग और उसी तरह नौर्थ इस्टरन इंडिया में नौर्थ इस्टरन हिमालयाज में मतलब जो आसाम है या सिक्कीम वाला रीजन है वहां पर 800 species आपको उधर ल इस तरह से देखा जाए इंडिया में भी जो है और्किड्स की species को लेकर के बहुत बायो डाइवर्सिटी है जिस पर बहुत जादा research और development का scope है साथ ही साथ बहुत सारी varieties और species ऐसी हैं जिसकों की commercial level पर उनका अगर हम उत्पादन करें तो as a cut flower जो है इंडिया डोमेस्टिक as well as international market को हम cover कर सकते हैं क्योंकि यह highly demanded flower है ठीक है तो मुझे लगता है आप लोगों कोई थोड़ा सा introduction इसका समझ में आ गया होगा orchids का उसके बाद next वीडियो में हम लोग जो है इसकी botanical characteristic और important genera और किस तरह का यह flower होता है उसको हम लोग discuss करेंगे ठीक है और इससे related कोई अगर आप लोगों को कोई doubt हो तो प्लीज आप लोग थोड़ा सा feedback दिया करिए comments में लिख करके कि आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है ठीक है तो उस recording हम अपने इस lecture को और इंप्रूफ करेंगे बाकी figure wise और आगे की चीज़ें हम orchids में और detail में हमें बहुत करेंगे की चीज़ें है